बॉलिवुड की हर खबर के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन और जुड़े रहे ये वाट्सअब बॉलिवुड के साथ अमित का कहना है कि मौनी ने उनकी वाइफ रूबी को यूज किया है लेकिन हुआ क्या आईए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं पूरी डीटेल आपको बता दे एक लीडिंग डेली से बात करते हुए अमित तंडन ने बताया कि किस तरह से मौनी रॉइ इतनी फेक हैं और वो अपने दोस्तों का यूज करती हैं टाइमस ओफ इंड़ा से बात करते हुए मौनी रॉइ के बारे में पूछे जाने पर अमित तंडन ने कहा मौनी रॉइ कौन मुझे पता है कि मेरी पत्नी रूबी ऐसा नहीं कहेगी मुझे नहीं लगता है कि मैं मौनी रॉइ का चेहरा फिर कभी देखना चाहता हूँ उस दड़की ने मेरी पत्नी का इस्तमाल किया हमें लगा कि वो रियल है लेकिन जब रॉबी मुसीबत में थी मौनी ने उसका साथ छोड़ दिया जैसे लोगों के चेहरे बदलते हैं वैसा ही हुआ इतना ही नहीं उन्होंने ये भी कहा कि कैसे उन्होंने मौनी के बारे में पहले तो कुछ और ही सोचा था और मौनी निकली कुछ और ही इस पर बात करते हैं वामिर टंडन ने कहा हम मौनी रॉय का एक नया चहरा देख रहे हैं ये वो मौनी रॉय नहीं है जिसे हम जानते थे हमने उसे एक अच्छा इंसान माना था उसने रूबी की आत्मा को चोट पहुँचाई है मिस रॉय आपने रूबी को तब छोड़ दिया जब वो कुछ भी नहीं थी आज वो पहले से बड़ी हो गई है रूबी सब के लिए बहुत कुछ करती है वो इतनी अच्छी है कि अपना खाना तक दूसरों को दान कर देती है मौनी रॉय को हम कभी माफ नहीं करेंगे दोनों के एक बेटी जियाना भी है लेकिन वो दोनों 2017 में एक दूसरे से अलग हो गए वही 2019 में वापस ये कपल एक साथ आ गया 2017 में रूबी 10 महीने दूबई के अलरफा जेल में बन थी इसलिए क्योंकि दूबई के हेल्थ अथारिटीज ने उनके अगेंस्ट ये कमप्लेंड की थी कि वो दूबई के हेल्थ अथारिटीज के कुछ गवर्मेंट ओफिशल्स को थ्रेटन कर रहे थी इसके बाद 10 महीने तक जेल में बिताने के बाद रूबी इंडिया 2019 की जैन्वरी में लौट आएं वहीं अगर हम अमित तन्न के करियर की बात करें तो उन्होंने इंडियन आइडल में पार्टिसिपेट करके अपने टीवी इंडस्ट्री के करियर की शुर्वात की थी इसके बाद उन्हें कैसा ये प्यार है जैसे शो में पृत्वी बोस और दिल मिल गए में डॉक्टर अभिमन्यू के किरदार में देखा गया इता ही नहीं अमित को ये है महाबते में सुब्रमन्यम चंदरन के किरदार में भी फैंस ने पसंद किया वही कसम तेरे प्यार की में उन्हें अभिशेक खुराना के किरदार से जाना गया इसके अलावा भी उन्हें ने कई सारे रियालिटी शोज में पार्टिसिपेट किया है जैसे कि जो जीता वही सूपरस्टार एंज जरा नच के दिखा वेल, मौनी रॉय के बारे में जो कुछ भी अमित तंडर ने एक्स्पोस किया है इस पर आप क्या सोचते हैं कमेंस में हमें जरूर बताईए और ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहे होट्स अब बॉलिवूर्ड